हेलो दोस्तों, मैं कृति आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू परवल की रेसिपी। बहुत ही लजीज रेसिपी है दोस्तों, आप इसे आसानी से कुकर में बनाएं अपने घर में। इसके लिए मैंने मसाला तैयार किया है। ये देखिए, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गोल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। इसे मैं घोल बना लूँगी। घोल बना लेने से आप लोगों को तो पता ही है, फ्लेवर अच्छा आता है। इसे मैं पानी से मिला के घोल बना के अलग करके रख लूँगी। सारे मसाले आपस में मिक्स हो जाएंगे और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। चलिए, हमारा मसाला रेडी हो गया। बहुत ही जल्द बनने वाली बहुत ही लजीज रेसिपी है। इसे बनाने के लिए मैंने एक प्रेशर कुकर को गर्म कर लिया है पहले से। उसमें मैं चार चम, बड़े चम्मच से तेल डालूंगी। ये कुछ खड़े गरम मसाले हैं जिसमें जीरा, हरी मिर्च, थोड़े खड़े गरम मसाले, ये सब इसमें मैं डालूंगी, लेकिन अभी नहीं, अभी पहले परवल फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, मैंने परवल को कट करके रखा था। अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी। इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। ये जब लाल हो जाए फ्राई करने के बाद, तो फिर हम इसे बाहर करके आलू फ्राई कर लेंगे। परवल फ्राई कर लेने से उसका टेस्ट अच्छा लगता है खाने में, कच्चापन उसमें नहीं दिखता है। ये परवल अच्छी तरीके से कुकर में ही फ्राई कर लेंगे, इसमें कढ़ाई की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरा सारा प्रोसेस इस कुकर में ही होगा। आप आसानी से इस कुकर में आराम से बहुत जल्द इस रेसिपी को बना सकते हैं। हमारा परवल फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें आलू फ्राई कर लेंगे। तेल पहले से बचा हुआ है, इसी में आलू फ्राई करना है, ज़्यादा तेल नहीं डालना है। आलू भी बहुत अच्छे तरीके से इसमें फ्राई हो जाएगा। उसके बाद आलू को भी हम फ्राई करके बाहर कर लेंगे और फिर इसी कुकर में हम मसाला भूनेंगे। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत ही आसान से आप इसे घर में बना सकते हैं। आसान तरीक़ों से बनने वाली परवल की सब्ज़ी एक बार ज़रूर बनाएं। ये देखिए, बातों ही बातों में ये आलू भी फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें वो जो कुछ खड़े गरम मसाले और जीरा अलग करके रखे हुए थे वो डाल देती हूँ। ये देखिए, मिर्ची, कुछ गरम मसाले, जीरा, तेज़पत्ता सारे मैं इस तेल में डाल दूँगी। तेल कम पड़ गया था, मैंने दो चम्मच तेल और इसमें डाला है। ये देखिए, इसमें गरम मसाले मैंने, खड़े गरम मसाले जो थे मैंने डाल दिए हैं और ये लाल भी हो चुका है। अब मैं इसमें तीन बड़े प्याज जो मैंने काट के अलग किए हुए थे वो डाल दूँगी और इसे कुछ देर भूनूंगी। कुकर का ढक्कन ऊपर से रख देना है, लगाना नहीं है, और इसे ढक के भूनते रहना है। ये जब गल जाएगा थोड़ा सा तो इसमें नमक डाल देना है। नमक डाल देने से इसमें ये जल्दी से गल जाता है प्याज।
मैंने इसमें नमक भी डाल दिया। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार रखिए, कम ज़्यादा आप रख सकते हैं। अब प्याज को थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें मैं वो मसाला जो मैंने घोल बना के रखा हुआ है वो डाल दूँगी। उस मसाले से इसमें फ्लेवर इसका बहुत ही अच्छा आएगा, क्योंकि मसाला आपस में मिक्स हो चुका है और थोड़ी देर ये मसाला पानी में रहने से मतलब फूल गया है। ये देखिए मैंने इसमें मसाला भी ऐड कर दिया। अब मैं इसमें कटा हुआ टमाटर ऐड कर देती हूँ और इसे मतलब मीडियम फ्लेम पे हमें पाँच से सात मिनट तक पकाना है। कुकर के ढक्कन को ऊपर से रख रख के पकाएंगे और जब ये आपस में गल जाए इसे हम मिलाते रहेंगे, अच्छे से ये मिल जाए, अच्छे से पक जाए। उसके बाद इसमें ऐड करना है फ्राई परवल, जो पहले से हमने कुकर में ही फ्राई करके रखा हुआ है। ये देखिए परवल को मैं इसमें डाल दूंगी और इसे अच्छी तरीके से मिला दूंगी। परवल इसमें डाल देना है, फिर आलू डाल देना है। आलू परवल दोनों एक साथ डाल दिया। अब मैं इसे अच्छे से चलाऊंगी। ये देखिए कलर कितना सुंदर लग रहा है। इसका कलर बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। बहुत ही जल्द बनने वाली रेसिपी है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। 10 से 12 मिनट में आपका सब्ज़ी बनके तैयार है। अब इसमें मैं एक कप पानी डालूंगी। एक कप पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये पतला हो जाएगा। बस इतना पानी डालना है कि ये प्रेशर ले ले और सीटी बज जाए। सिर्फ एक सीटी ही लगाना है और हमारा सब्जी बनके रेडी हो गया। ये है आलू परवल की लाजवाब लजीज रेसिपी। एक बार इसे बना के देखिए, आपको लगेगा कि आप किसी बाहर में खाना खा रहे हैं, किसी बाहर के होटल का रेसिपी है। Thank you दोस्तों इस रेसिपी को देखने के लिए।